तो आप लोग देख सकते हैं छत्तीसगढ़ में जो है cg vyapam ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है आज के डेट में। आज जो है 2 जुलाई को छत्तीसगढ़ में cg PAT BSc agriculture entrance exam जो है भर्ती परीक्षा 2023 एग्ज़ाम्स हुआ है। जिनका सिलेक्शन पीएटी में होगा वही स्टूडेंट जो है बीएससी एग्रीकल्चर जो है कर पाएंगे। अगर हम बात करें तो आवेदन जो है करीबन जो है आपके चार पचास हज़ार के करीब लगभग चवालीस हज़ार दो सौ अट्ठारह स्टूडेंट ने जो है आवेदन किया था। लेकिन अगर उपस्थिति की बात करें तो सिर्फ छब्बीस हज़ार छः सौ चौहत्तर स्टूडेंट जो है एग्ज़ाम दिलाने के लिए पहुँचे और वहीं सत्रह हज़ार पाँच सौ चवालीस स्टूडेंट जो है एग्ज़ाम में जो है अनुपस्थित रहे। तो यानी छब्बीस हज़ार छः सौ चौहत्तर स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दी हैं। और अगर अगर हम सीट की बात करें कि छत्तीसगढ़ में कितने सीटें हैं तो बाईस सौ सीटें जो है छत्तीसगढ़ में आपके जो है हैं। तो किस तरह से आपका सिलेक्शन हो पाएगा, कौन से कॉलेज आपको मिल पाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज का फ़ीस कितना होता है, प्राइवेट कॉलेज का फ़ीस कितना होता है, किस तरह से आपको जो है काउंसलिंग करना है और आपको काउंसलिंग में कौन सी गलती जो है बिल्कुल भी नहीं करना है, मॉडल आंसर कब जारी होगा, रिजल्ट कब आएगा, एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है कितना होगा, कितना नंबर कितना रैंक आपका होना चाहिए जिससे कि आपका पीएटी में सिलेक्शन हो पाए, सभी जानकारी इस वीडियो में मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो देख सकते हो कि काफ़ी अच्छी अपडेट्स आया। बीएससी एग्रीकल्चर व हॉर्टिकल्चर में प्रवेश लेने वाले छात्रों को देने होंगे जो है चार हज़ार से भी ज़्यादा। जी हाँ, पीएटी आज, लेकिन उससे पहले ही कृषि विश्वविद्यालय ने लगातार दूसरे साल बढ़ा दी फीस। यानी कि एग्रीकल्चर में, बीएससी एग्रीकल्चर में पहले के मुताबिक जो है आपको ज़्यादा फीस जो है पे करना पड़ेगा। फ़ीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हर साल बढ़ रही हैं फीसें। तो बीएससी एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में लगातार दो सालों तक फ़ीस बढ़ने की वजह से इस साल सीटों में प्रवेश लेने वाले छात्रों को प्रथम साल में जो है चार हज़ार एक सौ सत्तासी, दूसरे और तीसरे साल में जो है चार हज़ार एक सौ दस और चौथे साल में चार हज़ार बयानवे रुपये देने होंगे। दो हज़ार इक्कीस बाईस में हॉस्टल सुविधा बगैर प्रथम साल की फ़ीस तेरह हज़ार नौ सौ दस रुपये, दूसरे साल की फ़ीस जो है तेरह हज़ार दो सौ पचास और चौथे साल की फ़ीस आपका जो है चौदह हज़ार सात सौ पचास जो है तय की गई थी। वहीं दो हज़ार बाईस और तेईस की बात करें तो यह फ़ीस बढ़कर पहले से जो है सोलह हज़ार छः सौ रुपये हो गई हैं दूसरे साल का, और तीसरे साल में जो है आपका पंद्रह हज़ार नौ सौ चालीस और चौथे साल में जो है सत्रह हज़ार चार सौ चालीस। इसी के साथ नए सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में फिर से फ़ीस बढ़ने की वजह से इस साल आपका जो है सत्रह हज़ार दो सौ अड़तालीस, दूसरे और तीसरे साल की जो है आपका सोलह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी और चौथे साल के आपका जो है अट्ठारह हज़ार अट्ठासी रुपये हो गई हैं। हॉस्टल की सुविधा लेने वाले छात्रों को इस साल पहले साल में इक्कीस हज़ार तीन सौ सैंतालीस और दूसरे और तीसरे साल के लिए जो है उन्नीस हज़ार नौ सौ उन्नीस हज़ार आठ सौ चौबीस और चौथे साल के छात्रों को जो है इक्कीस हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये जो है देने होंगे। तो फीस जो है बढ़ा है और पी ए टी डेढ़ घंटे पहले पहुंचना होगा, यानी कि जो भी स्टूडेंट जिन्होंने फॉर्म फिलअप किया था उनका आज एग्ज़ाम था, तो <clears throat> डेढ़ बजे उन्हें पहुंचना था। नौ बजे से लेकर दोपहर दो बज के सॉरी बारह बजकर पंद्रह मिनट तक आपका जो है एग्ज़ाम्स हुआ। आपको बताना चाहता हूँ कि इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के एग्रीकल्चर कॉलेजों में प्रवेश के लिए जो है सीटों की मारामारी और सीट कंफर्म होने के बाद छात्रों को इस साल करीब चार हज़ार रुपये फीस देनी होगी। कृषि विश्वविद्यालय ने लगातार दूसरे साल फीस में बढ़ोतरी की है। लगातार दो सालों तक फीस बढ़ने की वजह से यह रकम चार हज़ार से ज़्यादा बढ़ गई है। इस साल यह बढ़ोतरी प्री एग्रीकल्चर टेस्ट यानी पीएटी के पहले ही कर दी गई है। पहले क्या होता था एग्ज़ाम्स के बाद, लेकिन इस साल पहले पिछले साल पीएटी के नतीजे आने के बाद फीस में बढ़ोतरी की गई थी। अगर हम बात करें कृषि विश्वविद्यालय से संबंध सरकारी व निजी कॉलेजों में करीब बाईस सौ सीटें हैं। इन सीटों में प्रवेश लेने के लिए छत्तीसगढ़ व्यापम की ओर से दो जुलाई को प्रवेश परीक्षा आयोजित की जा रही है। पिछले साल इन सीटों के लिए लगभग चौवन हज़ार आवेदन मिले थे। परीक्षा शुल्क नहीं लेने की वजह से इस साल संख्या में और बढ़ गई है, यानी एक सीट के लिए कड़ी प्रतिस्पर्धा होगी। फीस बढ़ने की वजह से विश्वविद्यालय का कहना है कि फीस बढ़ोतरी का फैसला प्रबंधन ने लिया है। बढ़ी हुई फीस नए सत्र से लागू हो जाएगी। यह शैक्षणिक प्रक्रिया है और इसको सभी को मानना होगा और फीस जो है देना होगा, ये चीज़ें हैं। अगर हम बात करें कि कट ऑफ की कि कितना नंबर में सिलेक्शन जो है हो पाएगा, तो जनरल कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट हैं तो 105 से अगर 110 नंबर आ रहा है मतलब सिलेक्शन ले पाएंगे। वही वो यदि आप ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो 100 से 105 नंबर के बीच में, एससी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट हैं तो पंचानवे से जो है 100 मार्क्स में भी सिलेक्शन हो जाएगा। वहीं एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो 90 से जो है 100 मार्क्स में, इतने नंबर लाने पर आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा और आपको जो है ईजिली जो है कॉलेज मिल जाएगा। तो आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए अगर आपका नंबर अच्छे से आएगा तो अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है तो बहुत आसानी होगा। इसमें सत्रह हज़ार लगभग साढ़े सत्रह हज़ार ही आपको पे करना पड़ेगा। वरना अगर आपका प्राइवेट कॉलेज में अगर कहीं सिलेक्शन होता है, अगर आप प्राइवेट कॉलेज से जो है P A T B S C agriculture करते हैं तो वहाँ पर आपको जो है पचपन से साठ हज़ार रुपये के करीब जो है फ़ीस पे करना पड़ता है। इसलिए गवर्नमेंट गवर्नमेंट सीटों के पीछे हर एक स्टूडेंट रहते हैं कि किसी भी तरह से उन्हें कॉलेज जो है मिल जाए, क्योंकि गवर्नमेंट सीट की बात अलग होती है और गवर्नमेंट की फ़ीस जो है बहुत ही अच्छा होता है।
और ये आप लोगों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आपको अच्छे से तैयारी करना होगा, आपको अच्छे से मेहनत करना होगा। और जितना ज़्यादा आप तैयारी करेंगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतने ही ज़्यादा आपको कामयाबी भी मिल पाएगा। तो छत्तीसगढ़ में जो है पचपन से साठ हज़ार रुपये आपको प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस देना होगा और ये बाईस सौ सीटें आपके जो है गवर्नमेंट की सीटें हैं जो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के निजी और उसी के कॉलेज हैं। और बाकी जो है प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो बहुत से अलग अलग कॉलेज हैं और कई वीडियोस में आ, आगे मैं आप लोगों के लिए वीडियोस भी बनाऊंगा, उसमें आपको मैं बताऊंगा कि छत्तीसगढ़ में जो है पीएटी करने के लिए टॉप टेन कॉलेज जो है कौन कौन से हैं, जो कहाँ से आप जो है कॉलेज कर सकते हैं, कहाँ से जो है बेस्ट है एजुकेशन, अगर कहाँ से जो है बेस्ट तरीके से पढ़ाई किया जाता है, सभी चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन किया जाता है। हर एक एक छोटी से छोटी बारीकी से बारीकी नॉलेज जो है आपको मिलेगा। बस थोड़ा सा सब्र बनाकर रखिए, मेहनत करते रहिए और जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप काम करोगे, जितना ज़्यादा आप एफर्ट लगाओगे, उतने ही ज़्यादा आपका सिलेक्शन ही हो पाएगा। तो जिनका एग्ज़ाम्स अच्छे से गए हैं वो स्टूडेंट बिल्कुल परेशान ना हो। आपके आपने जितना ज़्यादा मेहनत किया ना, जितना ज़्यादा अभी देखिए आपने अगर अभी स्ट्रगल किया तो आपको आने वाले समय में जो है कामयाबी डेफिनेटली मिलेगा, क्योंकि स्ट्रगल आपने किया, मेहनत आपने किया, हार्डवर्क आपने किया, तो इसकी कामयाबी, इसका रिज़ल्ट अभी आपको ही मिलेगा। ज़रूरी नहीं कि एक ही बार में कामयाबी मिल जाए, एक ही बार में सफलता मिल जाए। कई स्टूडेंट्स होते हैं जिनको टाइम में सफलता मिलता है और जिनके पास अगर पैसा होगा तो वो प्राइवेट कॉलेज से भी बीएससी एग्रीकल्चर अपना कंप्लीट कर सकते हैं। और एक साल दो साल अगर गैप करोगे तो एक साल दो साल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो I hope videos अच्छा लगा हो। अगर वीडियोस अच्छा लगा हो, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लीजिए। इन वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना, ताकि बहुत से स्टूडेंट्स तक जो है वीडियोस जो है, बहुत से स्टूडेंट जो तैयारी करते हैं कम से कम उन लोगों तक वीडियोस पहुंचना चाहिए, ताकि वो सभी स्टूडेंट जो है भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर पाएँ। सो मिलते हैं किसी नए।